को जूटा साबित करने वाला कॉंग्रेस की बड़ी हकीकत मैसेज में शुरुवात में ही लिखा है नहरू की लड़की इंदिरा नहरू ने निकाह किया फिरोज जहागीर खान से लड़का हुआ राजीव फिरोज खान गाजी खान ने अंग्रेजों के साथ मिलकर यह पार्टी वनाई थी आपको बता दें गाजी खान के तीन लड़के थे सबसे बड़ा फैजल खान, दूसरा सलीम खान और सबसे छोटा मोहिन खान यानि बाद में हिंदूों को भारत से मिटाने के लिए बना नकली हिंदू मोती लाल नहरू पहला फैजल खान एक बिमारी की वजह से 14 साल की उमर में ही मर गया दूसरा सलीम खान शादी के बाद कश्मीर में रहने लगा आपको बता दें उसी सलीम खान के वनसज की उलाद आज कश्मीर में फारुक अब्दूला और अमर अब्दूला है जो कॉंग्रेस के साथ है अब बात आती है गाजी खान की गाजी खान ने चुनाव लड़ा पर कभी जीता नहीं गाजी खान के मरने के बाद तीसरा मोहीन खान फायदे के लिए हिंदू बन कर अपना नाम मोती लाल नहरु रख लिया पर वो भी कभी चुनाव नहीं जीता तीसरा उसके बाद मोती लाल की ओलाद जौाहर लाल नहरु ने जिन्ना के साथ मिलकर रणनीती बनाई कि जब अंग्रेज 1947 में देश छोड़ें तो देश का बटवारा करके जिन्ना को पाकिस्तान का PM बनाया जाएगा और नहरू को इंडिया का PM बनाया जाएगा पर जनता सरदार पटेल को PM बनाना चाहती थी और महत्मा गांधी ने नहरू का साथ दिया इसलिए गांधी हत्यार मराथा नातुराम गोड से गांधी के खिलाफ था लेकिन नहरू को PM बना दिया गया था नहरू की बेटी इंडरा फिरोज खान से निखाह करके फिर से मुसल्मान बन गई पर महत्मा गांधी ने लोगों की आँखों में धूल जोगने के लिए इंडरा को अपने नाम के आज सबूतों के साथ देखिये कि किस तरहे धर्म निर्पेक्षिता के बहाने आम हिंदूों का पैसा कॉंग्रेस मुसल्मानों में बाट रही है ताकि उसका वोट बैंक और मजबूत हो सके और सैकुलर हिंदू आज भी अंजान है गुलामों की तरहे देश द्रोही तब सरकार किसकी थी? जब मॉंबई पर हमला हुआ तब सरकार किसकी थी? जब चाइना में जमीन हर्पी तब सरकार किसकी थी? जब वील सैनिकों के सरकाट के पाकिस्तान ले गए तब सरकार किसकी थी? बोफर्स का घुटाला हुआ तब सरकार किसकी थी? सैनिकों की वर्दी का पैसा खा गए वो सरकार किसकी थी सरदारों का कतले आम किया वो सरकार किसकी थी शिमला का समझोता कर देश बेस कीमती जमीन पाक को दे दी गई तब सरकार किसकी थी आसाम में हिंदों का खून बहा तब सरकार किसकी थी कश्मीर पंडितों को मारा गया तब सरकार किसकी थी क गोमनलट का गोटाला हुआ तब सरकार किसकी थी। वंदे मात्रम का अपमान किया आखिर वो सरकार किसकी थी। एक नजर परिवार के कारनामों पर इंद्रा गांधी के रास्ते में आने वाले लाल बहादुर शास्त्री की ताशकंद में रहस्य में हालत में मोथ हो गई ये एक बड़ा सवाल है आगे और भी ऐसे बहुत से बड़े सवाल है जो आपके मन में आज तक पैदा ही नहीं हुए गोर से सुनिएगा इन प्रस्नों को नहरू के लिए खत्रा बन रहे शामा परसाद मुखर जी और दीन दयाल उपाध्याई की हत्या कर दी गई और पुलिस ने आज तक इस साजिश्क से परदा नहीं उठाया क्यों राजिव गांधी के लिए चुनोती बन रहे वीर बहाध्यूर सिंग की पैरिस में मोत हो गई जबकि उनके हिर्दिया में कोई समस्चा नहीं थी आखिर कैसे हुई मोत सोनिया गांधी के खिलाफ कॉंग्रेस अध्यक्षि का चनाव लड़ने की दो लोगों ने हिम्मत की राजेस पाइलट और जितेंदर प्रशाद राजेस पाइलट की कार को एक रहस्य में ट्रक टक्कर मार कर गायब हो गया इसका खुलासा आज तक क्यों नहीं हुआ और जितेंदर प्रशाद बरेली के सरकिट हाउस में ही मर गए आखिर कैसे मरे इसके पहले सोनिया को चनोती देने वाले सीता राम केसरी को भी पार्टी से भगा दिया गया राहुल गांधी के लिए खत्रा साबित हो रहे माधवराव सिंधिया एक प्लेन एक्सिडेंट में मारे गए जबकि उनका प्लेन ब्रांड न्यू था और उसमें कोई समस्या नहीं थी और उसमें किसी भी मोसम में उड़ाने वाला सिस्टम भी लगा हुआ था कॉंग्रेस और विदेशी कंपनियों के लिए खत्रा बन चुके राजीव दिक्षित की मोत हो गई मृत्यू के बाद उनका शरीर काला पड़ गया जो केवल जहर या करंट देने के बाद होता है राजीव भाई की मृत्यू की खबर किसी भी मीडिया चैनल ने नहीं दिखाई आकर क्यों मित्रों आकरित ने पवित्र परिवार को किस देवता का आशिरवाद मिला हुआ है जिससे की जो भी इनके अत्याचारों के खिलाब आवाज उठाता है या रास्ते में आता है उसकी रहस्ते में हालत में मोत हो जाती है संभिधान की धारा 31 के तहत विद्यालियों में गीता रामायन पढ़ाना प्रतिबंदित है मदर्सों में कुरान और इसाईयों में बाइबिल पढ़ने की छूट क्यों है मंदिरों और तीरतिस्तानों के चड़हावे पर सरकार 70% हक लेती है और उसके साथ साथ सरकारी अनुदान भी आखिर क्यों बाबा अमरनात की यात्रा पर सरकार को टेक्स लेकिन हज यात्रा पर सबसिटी आखिर ऐसा क्यों दर्म निर्पेक्षता को मारो इच्छा है तो इस मैसिज को आगे बढ़ाओ वरना खुद को हिंदुस्तानी मत कहलाओ भारत माता की जै वंदे मात्रम वीडियो एडिटर पुषपा चोधरी के साथ निखिल वर्मा अउनली न्यूस 24x7 टीम दिली झाल